नमस्कार, मैं हरबंस नागोके। आइए बात jammu कश्मीर की और पड़ोसी देश की करें। देश में यही बात होती है कि पड़ोसी बदले नहीं जाते, पड़ोसी के जो हालात हैं भारत पूरी नज़र रखता है, चूँकि उसके कभी भी इरादे हमारे लिए नेक नहीं हुए हैं। भारत ये बात समझ चुका है कि पाकिस्तान में इस समय इमरान खान की गद्दी डगमगा रही है। अब इस प्रस्ताव जो है वो आना है, नतीजे जो हैं वो तनावपूर्ण ही रहेंगे, क्योंकि 345 नेशनल असेंबली में उनके सदस्य टोटल सदस्य हैं, एक सौ अठहत्तर सीमित रह गए। एम क्यू एम जो इमरान खान पार्टी के साथ सत्ताधारी दल में थी, उन्होंने समर्थन वापस ले लिया है। मगर भारत के बुद्धिजीवी और भारत सरकार ये जानती है कि कुछ भी हो जाए, गद्दी उसकी बचे या इमरान खान की ना बचे, कश्मीर में हालात उसके वैसे ही रहेंगे, नापाक साजिश रास्ता रहेगा। इसीलिए भारत ने बहुत सोच समझ कर देश में एक विधान एक संविधान में jammu कश्मीर को लाया है और धारा 370 हटने के बाद कई नए आयाम आए हैं और उसका ब्यौरा भी लोकसभा में दे दिया गया है। डिप्टी होम मिनिस्टर ने बताया गया है कि वहाँ पर कुल अभी तक काफ़ी लोगों ने प्रॉपर्टी ख़रीद ली है, चौंतीस लोगों ने ख़रीदी है और वहाँ एक प्रॉपर्टी डीलर कहते हैं कि बहुत से और स्थान हैं जहाँ पर दिल्ली मुंबई के लोग जो हैं उत्तर कश्मीर में, सेंट्रल कश्मीर में आने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं और सारी फॉर्मेलिटी शुरू कर दी गई है। और अब एक बात उठकर और सामने आ खड़ी है जो मुंह सवाल बहुत बड़ा लेकर आई है, वो ये है कि जब बाहर के लोग यहाँ संपत्ति बना सकते हैं तो कश्मीरी विस्थापित हिंदू व अन्य, चाहे उसमें कोई सिख हैं या मुस्लिम हैं, वो वापस कश्मीर घाटी क्यों नहीं जा सकते। कश्मीरी विस्थापित हिंदुओं को वापस ले जाने के लिए अनेकों प्रयास किए मगर ज़्यादा सफल नहीं हुए। मगर अब बाहर के जो लोग भारतीय आ रहे हैं उससे मनोबल सभी का बढ़ेगा। सूत्र ये भी बताते हैं कि अब लंबे समय से जो मांग थी कि कश्मीर घाटी में सैनिक कॉलोनी बनाई जाए, पिछली सरकार चाहे वो पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी की समर्थक सरकार, सरकार थी, मगर वो नहीं कर पाए। मगर अब भीतर के सूत्र ये बताते हैं कि सैनिक कॉलोनी की तैयारी कर ली गई है। इसमें भूतपूर्व सैनिक, चाहे वो jammu के हैं, कश्मीर के हैं या देश के हैं, उनके लिए कॉलोनी बनेगी और उनको पूरे प्लॉट मिलेंगे और सस्ते मिलेंगे। इससे और भी जो अगर भूतपूर्व सैनिक हैं, चाहे jammu के हैं, कश्मीर के हैं या बाहर के, वो भी आ सकेंगे। और ये सारी बातें यही अब प्रमाण दे रही है कि पूरी तरीके से ये हमारा jammu कश्मीर देश के साथ एक विधान एक संविधान के बीच है। बहुत से नए आयाम आएंगे। जिस तरीके से यूनाइटेड अरब अमीरात से अरबों रुपए की संपत्ति जो है यहाँ अब उसकी खर्च होगी, मॉल बनेंगे, उद्योग बनेंगे, तो उसमें कम से कम ये तो भारत पर कोई आरोप नहीं लगा सकता कि मुस्लिम बाहुल राज्य jammu कश्मीर में वहाँ के जो बहुसंख्यक समुदाय मुस्लिम है उनके साथ कुछ गलत हो रहा है। जब यूनाइटेड अरब अमीरात के वहाँ पर व्यापारी आएंगे, बहुत से कंपनियाँ आएंगी, उससे मनोबल बढ़ेगा ही बढ़ेगा और कोई भी ऐसी बात अब रह नहीं जाएगी जो कहे कि घड़ी की सुइयों को आप पीछे कर लें। जहाँ तक आतंकवाद की बात है वो तो साफ है, वो तो चलता ही रहेगा और उसका स्वरूप बदलता रहेगा। काफ़ी देर के बाद अब महिलाएं भी आतंकवाद में आगे आ गई हैं। अब तो बुर्का पहने महिलाएं भी जो हैं वो आतंकवाद को बढ़ाने की नापाक साजिश रच रही हैं। बारामूला के सोपुर में एक बुर्काधारी महिला ने सीआरपीएफ बंकर पर ग्रेनेड फेंका था और वो जो है पहचान हो गई है। ये सारी बात साबित हो रही है कि कश्मीर में ये आतंकवाद अभी चलता रहेगा और सुरक्षा जो एजेंसियां हैं वो आगे से ज़्यादा अलर्ट हुई हैं, ज़्यादा उनका पैनापन नज़र आया है, ज़्यादा उनके जो सोर्सेज हैं वो बड़े हैं। चाहे अभी भी कश्मीर घाटी में अंडरग्राउंड बहुत से वर्कर आतंकवाद समर्थन के हैं और इसी में कईयों पर अच्छी खासी अब नकेल डाली गई है। आज भी पांच सरकारी कर्मचारी, जिसमें दो jammu कश्मीर पुलिस के हैं, एक ऑपरेटर है, एक मेडिकल डिपार्टमेंट से एक टीचर है, पांचों को जो है राष्ट्रद्रोह के काम करने में उन्हें पकड़ा गया है और उनकी जॉइंट इंटरोगेशन शुरू हो चुकी है। और जहां तक प्रजातंत्र का जो चौथा प्रहरी होता है उसमें भी कई काली भेड़ें कश्मीर, jammu कश्मीर में हैं। बहुत भरोसेमंद सूत्र बताते हैं कि जहां कश्मीर में कुछ पकड़े जा रहे हैं, सूत्रों का ये भी कहना है कि और jammu यूटी जो jammu कश्मीर है उसमें कुछ और भी स्थानों में, jammu डिवीज़न में भी कुछ ऐसे राष्ट्र विरोधी तत्व हैं जो प्रजातंत्र के चौथे प्रहरी के अंदर आ गए हैं, उन पर पूरी नज़र रखी हुई है। जैसे कश्मीर में रईस अहमद भट्ट जो वैली न्यूज़ सर्विसेज अनंतनाग से चलाता था, वो लश्कर तौबा का आतंकवादी था, वो मारा गया। कश्मीर में एक और आतंकवादी मारा गया है, तो ये साफ बात तय हो गई है, ये पूरी तरीके से ऐसा होता रहेगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की बनी हुई हालात को देखते हुए पहले ही हमारी सुरक्षा की बहुत चौकसी बॉर्डर पर है, चाहे भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है या गुलाम कश्मीर की सीमा है, चाहे jammu डिवीज़न के जिला राजौरी और पुंछ में है और कश्मीर घाटी के बारामूला और कुपवाड़ा में है। यहाँ सारी तैयारियां जो हैं सुरक्षा की और तेज़ हैं, ताकि कोई भी अगर पाकिस्तान की नापाक साजिश पाकिस्तान के अंदरूनी हालात बिगड़ने पर की जाए, उसको पूरी तरीके से सक्षम है हम जड़ से उखाड़ पाने के लिए। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।
For more updates, do subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell notification icon. And if you are watching this video on Facebook, do follow our Facebook page.